अगला स्टेंजा क्या कहता है? श्योरली निश्चित ही शेक्सपियर is wicked निश्चित ही अगर शेक्सपियर की बात की जाए तो शेक्सपियर इनके लिए विक्ड है, घृणास्पद है। The map a bad example और जो ये मैप कमरे में टंगा है, अगर इसका भी उदाहरण इन बच्चों के लिए दिया जाए तो एक बैड एग्ज़ाम्पल है, कोई मतलब नहीं है उसका। विद शिप्स एंड सन कि जहाजों और सूर्य के साथ। And love tempting them to steal और प्रेम इनको प्रलोभित करता है टेम्प्ट करता है टू स्टील चोरी करने के लिए इनको प्रलोभित करता है। कि जहाजों और सूर्य के साथ तथा प्रेम उन्हें चोरी करने के लिए प्रलोभित करता है। यानी जो जो ये चित्र हैं यहाँ, इन सबका कोई मूल नहीं, उसमें कुछ भी हो, और प्रेम जो है वो इन्हें चोरी करने के लिए प्रलोभित करता है, प्रेरित करता है। टेम्प्ट माने होता है प्रलोभित करना, लालायित करना। और फॉर लाइव्स, अब चूँकि जो इनका जीवन है, for lives that slyly turn, slyly माने धूर्ततापूर्वक, स्लाइली टर्न, जिनका जीवन है बड़ी धूर्ततापूर्वक मुड़ जाता है इन देयर क्रैम्ड होल, इनके तंग होल में। जो इनका जीवन है वो तंग होल में, होल माने बिल या खोली, कुछ भी कह लो, क्योंकि ये जो बच्चे हैं वो वहाँ के बच्चे हैं जो खोलियों में रहते हैं, उन घरों में रहते हैं जो झोपड़पट्टी टाइप के हैं। तो for lives that slyly turn in their crammed hole from fog to endless sky, कि इनका जीवन जो है वो उन क्रैम्ड तंग होल्स में मुड़ जाता है जो हमेशा रहे, धुंध से ढके रहे। From fog to endless sky, यानी इनका जीवन फॉग से लेके अनंत रात्रि में जाके मुड़ जाता है। यहाँ कवि के कहने का अर्थ यह है कि इनकी जो लाइफ्स हैं, जिंदगियाँ हैं इनकी, जो धूर्ततापूर्वक उनकी तंग खोलियों यानी बिलों में कोहरे से अनंत रात्रि तक अंदर की ओर मुड़ जाती हैं। कहने का अर्थ यह है कि इनका जीवन जब मुड़ता है, कोई मोड़ लेता है, यदि इनके जीवन में कोई मोड़ आता है तो वो यही मोड़ आता है कि इनका जीवन फॉग से अंत में अनंत रात्रि में समाप्त होता है और तंग गली से होकर गुजरता हुआ। आगे देखें, on their slag heap, slag माने होता है धातु मल, यानी जो अवशेष शेष बच जाता है उसको धातु, बेकार की चीजों को बोलते हैं स्लैग। तो ऑन their slag heap कि इन धातुमल यानी बेकार चीजों के ढेर पर, the children bear skin, bear माने धारण करना या पहनना, स्किन्स माने त्वचा, पीप्ड थ्रू झांकती हुई, पीप्ड थ्रू बाई बोन्स।
यानी कि अब इन्हीं ढेरों पर, इन्हीं बेकार की चीजों के ढेरों पर ये बच्चे जिनकी जो त्वचा है वो झांक रही इनकी हड्डियों से, यानी ये बहुत कमजोर है, कुपोषित हैं, तो इनकी हड्डियां जो है बाहर दिख रही, त्वचा हड्डियों से झांक रही, कहने का अर्थ ये है कि इनकी जो हड्डियां हैं वो दिख रही। And spectacles of steel with mended glass, और जो ये चश्मे पहने हैं स्टील के, उनमें मेंडेड ग्लास लगा हुआ है, यानी मरम्मत किया हुआ शीशा लगा हुआ है। Like bottle bits on stones, और ऐसे लगा हुआ है जैसे पत्थर पर बोतल के टुकड़े, बिट्स माने टुकड़े फैले हुए हों, यानी जो चश्मे भी पहने हैं वो भी टूटे फूटे गिलास के पहने हुए हैं, और इतने कुपोषित हैं कि इनकी हड्डियां इनके शरीर से झांक रही, नजर आ रही हड्डियां, यानी ऐसे लग रहा है कि जैसे हड्डियों के ऊपर ही केवल त्वचा को पहने हुए, बियर स्किन, त्वचा को पहने भर हों। आगे देखें, all of their time and space are foggy slum, और इनका पूरा समय और विस्तार, स्पेस, स्थान, आर फॉगी स्लम, कि कोहरे से ढका हुआ एक स्लम है, गंदी बस्ती है। इनका पूरा समय और इनका विस्तार या इनका संसार जो भी कहें, स्पेस, वो सब क्या है, एक फॉगी स्लम है, कोहरे से ढका, ढकी हुई गंदी बस्तियां हैं। So blot their maps with slums as big as doom, कि जैसे डूम होता है, प्रलय होती ना, और प्रलय बहुत बड़ी मात्रा में विनाश करती है, नष्ट करती है, खत्म कर देती है, वैसे ही ब्लॉट कर दें, मिटा दें, खत्म खत्म कर दें देयर मैप्स, उनके मैप्स को, विद स्लम्स, स्लम्स के साथ, इन गंदी बस्तियों के साथ। अब यहां कवि ये अपील कर रहा है कि इनकी, इन मैप्स को, बे मैप्स जो इनकी बुरी हालत के मैप हैं, यानी ये कहें कि जो ये मैप अंदर टंगे हैं, जो इनको बाहर का बहुत कुछ प्रदर्शन तो कर रहे, बाहरी संसार तो दिखा रहे, लेकिन वास्तव में दिखा नहीं पा रहे, तो ऐसे मैप्स को इन गंदी बस्तियों के साथ उतनी ही बड़ी मात्रा में मिटा दें, उतने ही बड़े स्वरूप में मिटा दें जितना प्रलय मिटा देती है। एज बिग एज डूम। अब आगे देखें अगला, unless governor, unless governor inspector visitor. अब जब तक कि गवर्नर, इंस्पेक्टर और विजिटर, अनलेस गवर्नर, इंस्पेक्टर और विजिटर, विजिटर माने आगंतुक, कि जब तक कि राज्यपाल, दरोगा और आगंतुक ना आ जाए, कोई विजिटर ना आ जाए, इंस्पेक्टर माने दरोगा, पुलिस इंस्पेक्टर ना आ जाए, this maps becomes their window, आ जाए और इस नक्शे को, इस मैप को बिकम्स देयर विंडो, और ये मैप इनकी विंडो ना हो जाए, खिड़की, यानी ये मैप, मैप जो यहां टंगा है Classroom में, ये इनकी खिड़की ना हो जाए, यानी इनकी पहुंच में ना आ जाए। कहने का अर्थ यह है कि जो मैप में प्रदर्शित किया गया है, जब तक वो उनकी पहुंच में ना आ जाए, वो उनकी वास्तविक खिड़की ना बन जाए, तब तक।
कि उनकी पहुँच में ना ये ये लोग जब तक कि राज्यपाल यानी गवर्नर, इंस्पेक्टर और विजिटर ना आ जाएँ और इस नक्शे को उनकी खिड़की में ना बना दें, यानी उनकी पहुँच में ना जब तक बना दें, यानी ये नक्शा जो है उनकी पहुँच ना बन जाए, उनकी खिड़की ना बन जाए। एंड these Windows, और ये जो दूसरी विंडो है जो Classroom में लगी, and these window that shut upon their lives, जो उनके जीवन को शट अपॉन, ये खिड़कियाँ जो उनके जीवन पर बंद हैं, यानी उनके जीवन को बंद किए हुए हैं। Their lives like catacombs, जैसे कैटाकॉम्ब होता है, कैटाकॉम्ब माने होता है तहखाने की कब्रें, यानी उनका जीवन इन Classroom की खिड़कियों में ठीक वैसे ही बंद है जैसे कोई तहखाने की कब्रों में बंद होता है, वैसे। That shut upon their lives like catacombs. Break, तोड़ दो, ओ ब्रेक, अरे तोड़ दो, ब्रेक ओ ब्रेक, तोड़ दो और तोड़ दो, ओपन, और इनको खोल दो, यानी इन खिड़कियों को जो इनके जीवन को कैद किए हुए हैं तहखानों में, इनको तोड़ दो और खोल दो। Till they break down the town, और जब तक कि ये ऐसा तोड़ो कि जब तक कि ये टाउन को ना तोड़ दें, जो ये कस्बा है इनका, यानी जो इनकी स्थिति बुरी प्रदर्शित कर रही है कस्बे, तंग गली वाले कस्बे और ये Slum जो है, कि जब तक कि ये गंदी बस्ती वाले जो कस्बे हैं ये ना जब तक कि टूट जाएँ। एंड सो there, यानी सब कुछ इनका नष्ट कर दो। यहाँ वो बात हो रही कि ये खिड़कियाँ नष्ट कर दो, इनके जीवन को बांधे हुए हैं, और इनकी बस्तियों को अब नष्ट करने का मतलब ये नहीं कि उनके घर को, घरों को ही मिटा दो, ये कहने का अर्थ है जब तक ये इनसे बाहर ना निकल जाएँ और बाहरी संसार को ना देखें। And so the children to the green fields, और बच्चों को ग्रीन फील्ड्स में ले आओ, हरे भरे मैदानों को दिखाओ उनको, सो करो। And make their world run azure, azure मान होता आसमानी, ऑन गोल्ड सैंड, और उनका संसार बनाओ, स्वर्णिम बनाओ, सोने जैसी चमकीली जो रेत होती है उस पर उन्हें नीले आसमान के नीचे दौड़ने, दौड़ने दो। Run azure on gold sands and make their bird, मतलब उन्हें बाहर निकालो इन तंग गलियों से, इन Slum से, और हरे भरे मैदानों में लाओ, उनको मैदान दिखाओ और उनका संसार बनाओ, और उन्हें स्वर्णिम रेत पर नीले आसमान के नीचे दौड़ने के लिए उन्हें प्रेरित करो। एंड let their tongues, और लेट their tongues, उनकी जीभों को हो जाने दो, क्या हो जाने दो, दौड़ने दो, रन नेक्ड, उनकी जीभों को नंगा दौड़ने दो, नेक्ड दौड़ने दो, इनटू बुक्स, यानी उनकी जो जीभ हैं उनकी जीभों को पुस्तकों के इनटू the books, किताबों में दौड़ने दो। And the white and green leaves open, और व्हाइट एंड ग्रीन लीव्स, Books the white and the and green leaves open history theirs whose language is the sun. और कहा गया है कि हरी भरी पत्तियों की खुले वातावरण में रहकर उनको इतिहास बनाने दो। और whose language is the sun, और जिनकी भाषा क्या है, सूर्य है, यानी उनकी भाषा में सूर्य जैसी ऊष्मा तेज हो और भी अपने जीवन में सफल होकर इतिहास रच सके, ऐसा उनको बना दो। यानी उनकी जीभ जो है वो किताबों पर दौड़े। कहने का अर्थ यह है किताबें पढ़ें, अध्ययन करें और हरे भरे white and leaves, white and green leaves open, और हरे भरे मैदानों में वो आ जाएँ, यानी हरे भरे पत्तियों से खुले वातावरण में रहकर इतिहास बनाएँ भी। यानी उन सफेद पन्नों पर वे अपनी जीभ दौड़ाएँ। जीभ दौड़ाने का मतलब ये कि अध्ययन करें। एंड ग्रीन लीव्स ओपन, और जो हरी भरी हरियाली है वो खुली हो जाए उनके लिए, यानी इस वातावरण में, खुले वातावरण में रहें और हिस्ट्री उनकी, हिस्ट्री उनकी हो, हिस्ट्री देयर्स, और इतिहास उनका हो, यानी वो अपना इतिहास बनाए। Whose language is the sun, कि जिसकी भाषा सूर्य है। अब सूर्य से यहाँ तुलना की गई तो इसका अर्थ ये है कि सूर्य में जितना तेज और ऊष्मा होती है वैसी ही इनमें हो और ये अपने जीवन में सफल होकर इतिहास रच सकें।